a convex lens of focal length, एक convex lens है, जिसका focal length कितना है? 0.10 meter, ठीक है? 0.10 meter में है, ठीक है? is used, मतलब हमने इस lens को used गया, to form a magnified image, एक magnified image बनाने के लिए, of an object, of an object, of height, मतलब height of object कितना है आपका? 5 mm, ठीक है? 5 ये mm में के लिए दे दिया, अच्छा, और ये object कहा रखा हूँ है? placed at a distance of 0.08 meter from the lens, ठीक है? चालो, आपको find करना है, position, nature and size of the object, first of all, हम इन सभी चीज़ों वो, centimeter में convert कर जाते हैं, इसे centimeter में convert करना हो, ज्या करेंगे? into 100 कर देंगे, ठीक है? into 100 कर देंगे, ये कर दिया, और इसका यही से point हटा दो, ये 100 से 100 गया, कितना मचा? 10, तो ये क्या कहा है? 10 centimeter, ठीक है? 100, नीचे 100 कर देना, point हट जाएगा, 00 हट जाएगी, 100 से 100 गया, क्या गया? 8 का centimeter, ये आपको सब कुछ क्लियर, अब देखो, object है, object आपका negative में होता है, कौन सा lens था है, convex lens है, ठीक है? चलो, यहापर लिख दूए करो, convex lens, ये negative, HO positive, FV positive, क्योंकि ये convex lens है, अगर आपको ये equals to 1 by V minus 1 by U, ये lens का formula होता है, 1 upon F, F का value क्या है, 10, F का value है 10, V नहीं पता, U हमें पता है, minus का 8, ठीक है, अब ये minus और ये minus प्लस हो जाएगा, ये minus और ये minus प्लस हो गया, 1 upon 10, अब मैं 1 upon 8 को इधर ला रहा हूँ, 1 upon 8 equals to 1 by V, ये सब आपका clear, अब जब आपके solve करोगे, सब जाएगा, minus 1 by 40, so V आपको क्या हो गया, minus का 40, देखो छोटा सा step खाया, मैंने LCM ने लिया, LCM आप नाम ले ले ले, ठीक है, so V आपको क्या हो गया, negative का 40, अब V आगया, यू आपको पता है, यहां से magnification find करो, देखो, V आपका negative का है, मतलब जो आपकी image बन दी थी, वो क इमेज, तो image इधर ही बन रही है, और जब image इधर बनती है, तो वो virtual होती है, अगर image उधर बन रही होती है, तो कैसे आती, positive की, और वो real होती, तो M हम find कर रहे थे, M का आपको फिर से, M का form राता है, V upon U, यहां पर V क्या है, V, V आपका minus का 40, अभी अभी हमने find कर रहे है, U क minus से minus गया, 8, 5 is up 40, तो M आपको क्या आगया, positive का 5, देखो M जब positive हो आता है, तो image virtual होती है, मैं हर वीडियो में बता रहा हो कि यह V और M से आप nature बता सकते हो, ठीक है, अब देखो, यहां पर V negative है virtual, M positive है, वो virtual, तो दोनों चीज़ों से आपने हमने बता दिया virtual, अब हमें height निकालनी है image की, कि कितनी बड़ी image है हमारी बन नी, तो M का एक और formula होता है, HI upon HO, M आपने निकाला कितना, 5, HO क्या है, 0.5 cm, तो मैं HO को M से multiply कर रहा हूं, simple, 0.5 equals to HI, इसका answer निकाल लो, कितना जाएगा का, 2.5 equals to HI, ठीक है, 2.5 equals to HI, और यह किसमें आया, cm में आया, अगर आप M में निकालना चाहोगे, तो यह क्या होगेगा, 25, into 10 कर देना, यह क्या होगे, 25 mm equals to HI, तो height of object आगे आपका, यह size भी आगे, यह size होता है, height भी, और M आपका क्या है, positive का, तो यह virtually में जाए, V से ही बता सकते हो, तो यह था आपका question,